दोस्तों False Ceiling करवाने में कितना खर्चा आएगा, मतलब पीओपी की False Ceiling है उसमें बिजली का इलेक्ट्रिक वर्क करवाने का खर्चा कितना आएगा, और जो हिडन कॉस्ट रहती है, False Ceiling बोल देते हैं कि अस्सी रुपये, नब्बे रुपये या सौ रुपये पर स्क्वायर फीट है, करवा लो, लेकिन लगते जहां हमने सोचा होता है चलो दस पंद्रह हज़ार लग, लग जाएगा हमारा, लेकिन लगते लगते बीस से तीस हज़ार लग जाता है। वो कैसे लगता है वो इस वीडियो में आज आपको पता चलेगा, और कहाँ आपको कॉन्ट्रैक्टर बेवकूफ़ बना सकता है। बिलिंग में रेट वो बोल देगा कि अस्सी रुपये स्क्वायर फुट, लेकिन जब बिलिंग होगी, जब वो रेट बनाएगा तो आपको आइडिया नहीं लगेगा कि हुआ क्या। तो डिजाइन के हिसाब से ऐसे, और मेजरमेंट कैसे करते हैं, मेन बेवकूफ़ी वही होती है, आपको आइडिया नहीं लगता है मेजरमेंट कैसे करनी है, तो वो दिक्कत भी आ सकती है। तो आज की वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आप पीओपी की False Ceiling का खर्चा निकाल पाओगे, क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, कहाँ बेवकूफ़ बनते हैं और कौन सा मटेरियल, बहुत चीज़ें सीखने वाले हो।
आज क्या था?
तो शुरू से एंड तक वीडियो देखना, छोटी सी वीडियो रहेगी, ऐसी वीडियो आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी। देखो दो तीन किस्म के तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ, और जो हमारे बिल पड़े हुए थे बिजली के, तो वो भी आपको हेल्प करेंगे आगे बताने में। देखो समझो, सिंपल तरीका है, कुछ नहीं है। देखो दो किस्म से आपका बिलिंग किया जाता है पीओपी में। एक तो होता है कंप्लीट एरिया, आजकल शुरू किया इन्होंने कंप्लीट एरिया, जितना भी आपकी स्लैब होगी, जैसे एग्जांपल ले ले बारह में दस की हमारी स्लैब है, तो वो बोलेंगे 130 बाई 140 रेट चल रहा है, आपको जो सही लगे दे देना, कोई दिक्कत नहीं है, कर देंगे। 130 से 140 बोलते हैं। वहां पे आप क्या करते हो ना, क्वालिटी मटेरियल पूछते हो, जाली कौन सी लगेगी, सेक्शन एंगल्स कौन से लगेंगे, कोई नहीं पूछता है, रेट देखते हैं। एक तो बेवकूफ़ी ये है, पहले तो मटेरियल क्या क्वालिटी, कौन सा ब्रांड यूज करना है वो पता कर लो, कमेंट करना अगर नहीं पता है, वीडियो ले आऊंगा, इस पर वीडियो बनी भी हुई है। तो कंप्लीट एरिया का पहले समझ लो। कंप्लीट एरिया में होता क्या है, आपका बारह बाई दस की स्लैब है, ठीक है, जिस कमरे में आपको करना है बारह बाई दस का वो कमरा है, आप वो रेट बोलते हैं एक सौ तीस से एक सौ चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मैं कर दूंगा। तो होता क्या है, बारह बाई दस का हमारा कमरा है, उसको दोनों को मल्टीप्लाई किया, हमारा एक सौ बीस स्क्वायर फीट एरिया बन जाता है, एक सौ बीस स्क्वायर फीट की हमारी छत है। एक सौ तीस रुपये उसने रेट बोला, मतलब पंद्रह हजार छह सौ रुपये में हमारा डिजाइन बन जाएगा। वो बोलता है कि जो भी डिजाइन आपको सही लगेगा आप बना सकते हो, जैसे भी आपको बनाना है, यहाँ कोप रखना है, जो भी करना है, ठीक है। वो होता है ये लमसम रेट चलता है। इसमें क्यों वो लमसम करते हैं, इसमें वो मटेरियल क्वालिटी डिक्रीज कर देते हैं, लो लगा देते हैं और यहाँ ऐसा कर देते हैं। दूसरा होता है अकॉर्डिंग डिजाइन, जैसा भी आपको डिजाइन बनाना हो, अस्सी से सौ रुपया पर स्क्वायर फीट वो रेट चलता है। आपको अभी लग रहा है यहाँ अस्सी से सौ रुपया पर स्क्वायर फीट है, तो ये मेरे को सस्ता पड़ सकता है, ये सस्ता है, इससे महंगा, ये महंगा है, लेकिन इसमें भी मेजरमेंट का झोल होता है। तो मैं वो मेन आज का वीडियो है कि मेजरमेंट कैसे की जाती है वो बताऊंगा। ये वाला कंप्लीट एरिया वाली समझ गए आप, कोई नहीं है, आप कंप्लीट एरिया करोगे तो यही रेट चल रहा है एक सौ तीस से एक सौ चालीस रुपये। लेकिन अकॉर्डिंग डिजाइन इधर आओ, मैं समझाता हूँ। पहले आपको मैं False ceiling दिखा देता हूँ कि किस हिसाब से किया जाता है, फिर थ्योरेटिकल पे आता हूँ। जो हमारा डिजाइन बनने वाला है कुछ ऐसा दिखने वाला है, वो इस जैसे सामने देख रहे हो, चारों तरफ हमारा पट्टी रहेगी, ट्रे जिसे बोला जाता है, ट्रे रहेगी और बीच में कोब रहेगा और पूरी False ceiling होगी। तो इस तरीके का डिजाइन रहता है, लेकिन इसको मेजरमेंट करने का दिक्कत आ जाता है। जैसे पूरा रूम का था तो 120 स्क्वायर फीट था, रेट डाल दिया, लेकिन जब आपको इसकी मेजरमेंट करनी पड़ती है तो आपको करना क्या है, सबसे पहले जो ये ट्रे होती है सामने, इसकी मेजरमेंट होती है। मैं आगे थ्योरेटिकल बताने वाला हूँ, लेकिन आपको आइडिया लग जाएगा मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, इसलिए वीडियो दिखा रहा हूँ। ये जो ट्रे होती है, पहले इसकी मेजरमेंट होती है, जैसे ये सामने ये ये ट्रे है ना, ये डेढ़ डेढ़ फीट की होती है, मोस्टली डेढ़ फीट बनाते हैं लोग, तो ये डेढ़ फीट की होती है। फिर दूसरी चीज़ आपको क्या देखनी होती है, एक तो ये मेजरमेंट होती है जो ट्रे है, फिर होती है अंदर की जो कोब होती है, मतलब जहाँ पे ये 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 ये, ये एरिया, ये दो इंच का रहता है, इसके अंदर पाँच इंच का होता है, लेकिन हमें ये दो इंच वाला काउंट करना होता है, तो इसका भी रनिंग फीट में भी रहता है और कुछ स्क्वायर फीट में भी ले जाते हैं। तो यहीं पे आपको क्लियर करनी होती है बात पहले उसको कि ये जो पट्टी बनेगी, तो ये दो इंच की जो पट्टी रहेगी, ये रनिंग फीट में क्या रेट रहेगा या स्क्वायर फीट में, वो एक ही रेट कर लेते हैं। जैसे अस्सी रुपये स्क्वायर फीट रेट लिया उन्होंने पूरी False ceiling का, तो वो इसका भी अस्सी रुपये कर देते हैं, तो इसका आप पचास से साठ रुपये कर सकते हो। आगे समझ जाओगे मैं क्या चीज़ बोल रहा हूँ, अभी थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा होगा क्योंकि False ceiling दिख रही है, कुछ पता नहीं चल रहा है। तो ये ट्रे का अलग से होगा, अंदर पट्टी का अलग से होगा। तो अभी करते हैं कैलकुलेशन। देखो समझना इसको, अभी ये वही False ceiling का हमने यहाँ प्रिंट कर लिया। अभी यहां से लेके यहां तक है बारह फुट और यहां से यहां लेके ये हमारा दस फुट कमरा। सबसे पहले जो ये ट्रे है, ठीक है, ये डेढ़ फीट की थी, अठारह इंच, तो ये यहां से लेकर बारह फुट है, तो हमने लिख दिया बारह फुट। सिंपल प्रोसेस समझना, बारह फुट लिख दिया। फिर ये डेढ़ फीट है, कितना है, डेढ़ फुट, तो ये लिख दिया डेढ़ फीट। क्लियर। यहां से लेके यहां बारह, और सेम इधर भी वैसी होगी क्योंकि हमारा बारह बाई दस का कमरा है, ये भी बारह है और ये भी बारह है, तो दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमें मिल गया छत्तीस स्क्वायर फीट। ठीक है, छत्तीस स्क्वायर फीट मिल गया ये और ये, समझ लो ये पहला स्टेप हो गया, ऐसे कर रहे हैं। फिर दूसरा आपको क्या है, जो ये पट्टी होती है, मतलब जैसे दो इंच की मैंने पट्टा दिखाया आपको, मतलब ऐसे था ना कुछ, बाहर से हमें ऐसे दिख रहा था, अंदर ऐसे होता है, ये होता है को, ये जो पट्टी है इसको कैलकुलेट करना पड़ता है। ठीक है, ये जो पट्टी आपको सामने दिख रही है, वीडियो भी दिख रही है, तो यहां से लेके यहां तक होगा, यहां तो नहीं होगा क्योंकि यहां हमने डेढ़ फीट में ले लिया, ये पूरे ट्रे है, ट्रे के अंदर तो नहीं होगा, यहां से यहां है तो मतलब टोटल बारह फुट है, तो डेढ़ फीट यहां से निकलेगा, माइनस डेढ़ फीट, और डेढ़ फीट यहां से निकलेगा, तो कितना बचा, नौ फुट। और दो इंच की पट्टी है, तीन की भी लेते हैं, दो इंच की बनाई हुई है, तो ये आ गया, तो ये हो गया अठारह रनिंग फीट। कितना, यहां से लेके अठारह रनिंग फीट, एक यहां होगा, सेम यहां भी होगा, तो दूसरा भी लिख देते हैं नौ इंटू दो, वो भी अठारह हो गया। यहाँ तक क्लियर हो गया, ऐसे कैलकुलेशन की जाती है। फिर ये वाला जो एरिया है टोटल कितना था, दस फीट, तो डेढ़ फीट हमने यहाँ तो ले लिया पहले ही, मतलब उसको बारह कर लिया पूरा, तो डेढ़ फीट यहाँ से निकल जाएगा, डेढ़ फीट यहाँ से निकल जाएगा, बीच में कितना बचा, सात फुट, सात फुट बचा। तो सात इंटू ट्रे, ट्रे कितने की है, पहले ट्रे, ये ट्रे की कैलकुलेशन है, डेढ़ डेढ़ फुट है, तो सात इंटू डेढ़ कर दिया दस पॉइंट पांच ये स्क्वायर फुट हमारा ये आ गया। सेम एक ट्रे यहाँ है, यहाँ से यहाँ तक, एक सेम यहाँ भी होगी ना, यहाँ से यहाँ तक, तो वो भी कर देंगे सात इंटू डेढ़, तो हो गया दस पॉइंट पांच स्क्वायर फुट। फिर अभी जो पट्टी है, पट्टी भी लेनी पड़ेगी, यहाँ पट्टी होगी वो भी सात ही होगी, यहाँ यहाँ भी होगी एक, और यहाँ भी पट्टी होगी सात, तो सात इंटू दो चौदह आर एफ टी, सात इंटू चौदह टी। अभी यहाँ देखो कुछ वैल्यू जो ट्रे थी हमारी वो स्क्वायर फीट में बनी, और जो पट्टी थी वो रनिंग फीट में बनी। तो इसका लगा लो हमने रेट फिक्स किया था जैसे अस्सी रुपये, अस्सी रुपये रेट फिक्स किया था कि जो हमारा फॉल सीलिंग का रेट अस्सी रुपये, लेकिन जो पट्टी का रेट है आप कम कर सकते हो, और ये कम करवाना होता है, यहीं पे वो अस्सी रुपये लगा देते हैं और महंगा पड़ता है। आपको बोलना है कि चालीस से पचास रुपये आर एफ टी हम पट्टी का रेट देंगे, ये चीज क्लियर करना, कितना, चालीस से पचास रुपये, यहां आप पैसे बचा सकते हो। तो टोटल कितना हो गया हम, लेकिन हमने जो उसको रेट दिया था वो अस्सी रुपये टोटल ऐसे सिंपल कर दिया था, पूरे का अस्सी रुपये, आप कम भी कर सकते हो। तो टोटल करता हूं मैं इसको, ठीक है, ये हो गया एक सौ इक्कीस, इसको टोटल करना plus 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 किया एक सौ इक्कीस स्क्वायर फुट हमने एरिया आ गया। और लेकिन हमारी जो फॉल सीलिंग थी ऊपर भी है ना, उसका डायरेक्ट छत पे तो चिपका ही नहीं है, पहले उसका चार पांच इंच नीचे डाउन की, उसके नीचे ये डिजाइन बना, जो ऊपर वाली होती है उसको हमने कर दिया बारह बाई दस का कमरा था तो एक सौ बीस हो गई। और कभी गलती मत करना, डायरेक्ट छत के साथ मत कभी फॉल सीलिंग करवाना। सस्ते रेट में वो क्या करते हैं, जहां जहां डिजाइन होता है वहां वहां नीचे कर देते हैं, बाकी जगह पुट्टी मार देते हैं और बाद में वो डैम्पनेस बन के निकल जाता है। एक सौ इक्कीस ये आया था, एक सौ बीस पूरा ऊपर वाला छत आ गया, तो हो गया दो सौ इकतालीस स्क्वायर फीट। कितना, दो सौ इकतालीस स्क्वायर फीट हमारा एरिया हो गया इसका। तो अभी हो गया अस्सी रुपये रेट हमने पकड़ा है, तो उन्नीस हजार दो सौ अस्सी रुपये हमारा फॉल सीलिंग करवाने का खर्चा आएगा। अभी हमारा बिजली का भी बिल, ये कोई आपको बताएगा नहीं, सिर्फ आपको बता देगा कि आपका उन्नीस बीस। तो ये हमारे जो बिल रहे, जो हमने लाइट लगाई थी, स्ट्रिप लाइट हो गई या जो डीप लाइट्स हो गई, तो इनका मैं आपको बताता हूँ कैसे खर्चा निकालते हैं। तो हमारा ये वो है बारह बाई दस का कमरा जो, जो हमने, तो हमने चूज कर ली कि हमारी लाइट एक यहाँ आ रही है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, जहाँ जहाँ आपको लाइट रखवानी है रखवा लो। पंद्रह पॉइंट टोटल बन रहे हैं कि पंद्रह पॉइंट हम लाइट के लिए दे रहे हैं, और बीच एलईडी जो स्ट्रिप रहती है उसके पॉइंट है इसमें। तो ये जो इस समय लेबर कॉस्ट है नब्बे से एक सौ बीस रुपया पर पॉइंट आपसे ले सकते हैं वो, जो इलेक्ट्रिशियन होता है। तो नब्बे रुपये मैंने रेट पकड़ लिया, घर का मिस्त्री था। तो तेरह सौ पचास रुपया हमारा पॉइंट का लगाने मतलब उसमें उसने वायरिंग, जो उसमें पाइप होती है, पाइप वायरिंग लगाने का, उसने तेरह सौ पचास रुपया हमसे ले लिया। पंद्रह पॉइंट जो लगाए थे उसमें तार भी लगनी थी, वायर वायर भी लगी, फिर उसमें हमारी पाइप भी लगी, ठीक है। उसका अप्रॉक्स खर्चा तीन सौ चालीस रुपये हमने पकड़ लिया एक पॉइंट का। एक पॉइंट का कितना? तीन सौ चालीस रुपये। तो पंद्रह पॉइंट है तो कुंजा हजार रुपया हमारा अप्रॉक्स उसका लग गया। और एक तार सिर्फ अंदर अंदर नहीं घूमी, ये कहाँ स्विच तक तार गई है, तो उसका खर्चा भी इसमें इंक्लूड है, ठीक है। तो तीन सौ चालीस रुपया पंद्रह पॉइंट थे। और एलईडी, एलईडी का खर्चा तेरह पॉइंट एलईडी थी, ये तेरह एलईडी लगाई हुई थी हमने ये, और तीन दो पॉइंट हमारे जो अंदर से निकाले होते हैं एलईडी स्ट्रिप के लिए। तेरह एलईडी है दो सौ बीस रुपये की, आप सिस्का की लो, किसकी हमने सिस्का की ली दो सौ बीस रुपये की हमें एक लाइट मिली थी। इसमें भी आठ बाट, छः बाट या दस बाट, तो आपको इस पर वीडियो चाहिए, जो भी वीडियो चाहिए होती है कमेंट कर देना। दो सौ बीस रुपये उसका खर्चा पकड़ लिया, दो हज़ार आठ सौ साठ रुपये हमारे एलईडी का खर्चा आ गया। स्ट्रिप, अंदर स्ट्रिप डाली हमने वार्म लाइट, तो 10 मीटर की अप्रॉक्स सौ रुपये मीटर वो इस समय आपको मिल जाएगी, कोई भी अच्छी कंपनी की मिल जाएगी, चाइनीज मत लेना। सौ रुपये मीटर मिल रही है तो हज़ार रुपये की हमारी स्ट्रिप आ गई, तो दस हज़ार तीन सौ दस रुपये हमारा लाइटनिंग का खर्चा आ जाता है। लगा लो जितने में आपकी False ceiling बनेगी उसके बराबर आधा खर्चा उसका हमारा इसका हो जाता है। फिर यही काम खत्म नहीं होता है, जो आपने पीओपी करवाई होती है उसकी लुक नहीं दिख रही होती है, उसमें निशान होते हैं, तो उस पर हमें पुट्टी और प्राइमर करवाना पड़ता है, तो उसका खर्चा आपको कोई नहीं बताएगा। तो पुट्टी प्राइमर का खर्चा कितना आ जाता है, अप्रॉक्स डेढ़ लीटर प्राइमर हमारा लग जाएगा बारह, दस बाय बारह के कमरे के लिए। मतलब जो हमारा एक लीटर प्राइमर होता है वो कोई 200 स्क्वायर फीट एरिया कवर कर लेता है। कितना? 200। तो डेढ़ लीटर हमने पकड़ लिया, दो सौ पचास रुपये रेट पकड़ लिया, तीन सौ पचहत्तर रुपये का हमारा प्राइमर आएगा मटेरियल। फिर पुट्टी भी लगेगी, तो एक एक के जी पुट्टी चौदह से सोलह स्क्वायर फीट एरिया में लगती है, ठीक है। तो डबल कोट हमने करवाया, सिंगल करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सिंगल करवा के प्राइमर करवा दो, लेकिन डबल हमने करवा दिया तो अगर एक के जी सोलह, चौदह से सोलह स्क्वायर फीट हो रहा है तो दो सौ इकतालीस हमारा टोटल एरिया है, तो चौदह से डिवाइड करेंगे हमारी अप्रॉक्स पंद्रह से सत्रह के जी हमारी पुट्टी लग रही है, तो बीस के जी का बैग पुट्टी का एक ग्यारह सौ का आता है, ठीक है, ठीक है। और फिर लेबर चार रुपये लेबर ले जाएगी पुट्टी और प्राइमर करने का, तो 200 स्क्वायर फीट का हमारा अगर कमरा बन रहा है तो चार रुपये आठ सौ रुपये हमारा लेबर ले जाएगा। टोटल करेंगे कुछ दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये हमारा पुट्टी प्राइमर का खर्चा आ जाएगा उस False ceiling को करवाने में। तो टोटल अगर हम पकड़ते हैं उन्नीस हज़ार दो सौ अस्सी जो हमारा पीओपी करवाने का आया था फॉल सीलिंग उन्नीस हज़ार दो सौ अस्सी, दस हज़ार तीन सौ दस रुपये हमारा बिजली का खर्चा था और दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये हमारा पुट्टी का खर्चा। तो अप्रॉक्स इकतीस हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये लगते हैं किसी एक पीओपी की फॉल सीलिंग करवाने में अच्छे से। तो ये चीज़ होती है, ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, आपको सिर्फ रेट बता देगा कि अस्सी रुपये स्क्वायर फीट है या एक सौ तीस। जो हिडन चार्जेस हैं लगा लो, बिजली का भी खर्चा आएगा, पुट्टी का भी, तो ये चीज़ें होती हैं। तो कभी भी आपको जो कंप्लीट एरिया दे दो वो सही रहता है, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन बहुत होती है, आपसे बिलिंग नहीं होगी तो यहाँ आपको बेवकूफ़ वो बना सकता है। अगर छोटा मोटा डिज़ाइन बनाना हो तो फिर कंप्लीट एरिया देख के फायदा ही नहीं है, आपको इस तरीके से जाना है फिर, ठीक है। सिर्फ अगर आपने कोब बनाना है, मतलब छोटा सिंपल डिज़ाइन हो तो इस तरीके से जाओ, अगर कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन हो इस तरीके से जाओ। कंप्लीट एरिया में बिल्डिंग आसान होती है, लेकिन उस पर आपको ब्रांड, जाली, पुट्टी जो पीओपी यूज़ करेगा उसका ध्यान रखना पड़ेगा। अगर उस पर चाहिए वीडियो तो कमेंट करना, कल ही वीडियो आ जाएगी कि कौन सा ब्रांड अच्छा है पीओपी का, कौन सा चैनल, कौन सी जाली यूज़ करनी है, तो फिर आपको ये रेट देना है। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन ऐसी वीडियोस मैं लाता रहूँगा। Thank you guys.